जी हाँ, स्वागत है आप सभी लोगों का आपकी इस चैनल jk exams में। और आज का जो हमारा वीडियो रहने वाला है वो है jk bank रिक्रूटमेंट के बारे में, जो हमारा सिलेबस है लेक्चर नंबर फाइव रहने वाला है आज का वीडियो। हम टेंसेस पढ़ रहे थे, लेक्चर नंबर फोर में मैंने बेसिक इंट्रोडक्शन आपको टेंसेस के बारे में दिया था और मैंने उस दिन आपको बताया था कि मैं जो अप्रोच लेने वाला हूँ टेंसेस को सॉल्व करने के लिए वो रहेंगे दो कीवर्ड अप्रोच और नंबर लाइन अप्रोच। उस दिन मैंने ये भी बताया था आपको कि अगर आपका बेसिक आपको क्लियर होंगे तो मैंने आपको बेसिक्स क्लियर करवाने के लिए ये टेबल बनाया था। इस टेबल में मैंने आपको डिफरेंट स्ट्रक्चर्स बनाए थे। ये स्ट्रक्चर्स आपको याद रखने की ज़रूरत है। इसके आगे जो भी होने वाला है वो आज के वीडियो में हम डिस्कस कर लेंगे। सबसे ज़रूरी बात यहाँ पर वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप, आप सभी लोगों को बताना चाहता हूँ वो ये है कि jk bank की रिक्रूटमेंट पे इस वक्त पोस्टपोन हो गई है और अभी तक jk bank की तरफ से कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आई है कि क्या होगा, क्या पुरानी रिक्रूटमेंट का रिजल्ट निकाला जाएगा या री एग्जाम किया जाएगा नई रिक्रूटमेंट के तौर पर। देखो बच्चों, मैं आप सभी बच्चों को ये बात बताना चाहता हूँ कि आप एक काम कीजिए, आप अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू कीजिए, क्योंकि दोनों ही सूरत में अगर पुरानी रिक्रूटमेंट जो है वो कंप्लीट हो जाती है तब भी आपको फ़ायदा है, अगर मतलब पढ़ाई करके तब भी आपको फ़ायदा है। अगर नई रिक्रूटमेंट मतलब होने होगी पूरी तरीके से री एग्जाम हो गया तब भी आपको पढ़ाई करके फ़ायदा है। आप स, अब मैं पहले विषय पर पहले बात करता हूँ कि इस तरीके से आपको पुरानी रिक्रूटमेंट से फ़ायदा है। देखो, अगर आप स्टडी करोगे कंटिन्यूअसली, आपने देखा होगा कि हमारे पास, आप यहाँ पर देख लीजिए, हमारे पास जो पुरानी रिक्रूटमेंट थी जिसमें मतलब पूरी तरीके से अगर देखा जाए तो 250 पोस्ट्स थे पीओ के, ठीक है, और इसके अलावा 1200 पोस्ट्स थे, 1250 के 1200, 1200 के आसपास पोस्ट्स थे बैंकिंग एसोसिएट के। अब जो नई रिक्रूटमेंट आई है इसमें 300 पोस्ट्स पीओ के रहने वाले हैं और इसके अलावा 1500 पोस्ट्स रहने वाले हैं बैंकिंग एसोसिएट के। देखो, अगर पुरानी रिक्रूटमेंट कंक्लूड हो जाती है, उसका रिजल्ट निकलता है, तब भी jk bank को फिफ्टी, फिफ्टी पीओ के पोस्ट्स के लिए, पीओ, पीओ के पोस्ट्स के लिए और 250, ये जो यहाँ पर 300 पोस्ट्स बच जाते हैं बैंकिंग एसोसिएट के लिए, उसके लिए नई रिक्रूटमेंट निकालनी है। उसके लिए कितना टाइम लगेगा, क्या लगेगा, अगर आपकी स्टडीज़ कंप्लीट होंगी तो आपका कंपटीशन ज़रूर टफ होगा। अगर ये वाली रिक्रूटमेंट का रिजल्ट निकल गया, आपका इस वाली रिक्रूटमेंट में थोड़ा सा जो आपका कंपटीशन है वो टफ रहने वाला है। बट सिलेक्शन तभी होगी जब आप कंटिन्यूसली स्टडी करोगे। अगर इस विषय पे बात करें कि अगर ये वाली रिक्रूटमेंट सक्सेसफुल होगी, इसमें आपका competition as compare to this वाली रिक्रूटमेंट से कम रहने वाला है, मतलब कंपटीशन कम रहेगा, बट सिलेक्शन तभी होगी जब आप फेयरली स्टडी करोगे। सो फॉर that reason मैं आप सभी लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि आप अपनी स्टडीज को कंटिन्यू रखो, चाहे फिर ये हो जाए इसका रिजल्ट निकले या ये वाली रिक्रूटमेंट नेक्स्ट रिक्रूटमेंट रहने वाली है jk bank की, तो उसमें भी आपको फायदा हो सकता है। Without wasting your time now let's start our lecture. जो आप आज का हमारा लेक्चर रहने वाला है, I hope कि ये चीज़ें जो मैंने उस दिन बताई थी, ये थोड़ा सा रूल इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दो बताए थे कि प्रेजेंट के साथ जो हेल्पिंग वर्ब है वो इज एम आर यानी कि बी फॉर्म होता है और प्रेजेंट परफेक्ट के साथ हैज और हैव यूज होता है। अगर पास्ट की बात करेंगे तो उसके साथ हमेशा हैड होता है। इसके अलावा मैंने ये बताया has have had plus verb जो होगा वो हमेशा थर्ड फॉर्म का वर्ब यूज होगा। ये मैंने थोड़ा सा आपको रिविजन करवाया उस लेक्चर के बारे में। अभी तक मैं आपको रिकमेंड करूंगा अगर आपने वो वाला लेक्चर नहीं देखा है तो आप प्लीज जाके वो वाला लेक्चर जरूर देखो टेंसेस के बारे में। तो यहाँ पर जो आज हम आज हम स्टडी करेंगे वो है, थोड़ा सा मैं आपको प्रेजेंट टेंस से स्टार्ट करवाऊंगा, क्योंकि मैंने पहले ही बोला था आपको कि मैं मेरे मेरे पास दो अप्रोचेस रहेंगे। एक अप्रोच का नाम रहेगा हमारा नंबर लाइन अप्रोच और दूसरे का नाम रहेगा कीवर्ड अप्रोच। मैं कुछ कीवर्ड्स बताऊंगा किस टेंस में कौन से कीवर्ड्स यूज होते हैं और उनको आपको मेमोराइज करना है, और उसके बाद आपको कोई भी गलती नहीं करोगे जो आप पुराने एग्जाम्स में कर, करते आए आए हुए हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर बात करेंगे तो प्रेजेंट टेंस को अगर हम लेंगे तो प्रेजेंट टेंस कब कब हम यूज करते हैं। अगर हमें कोई भी हैबिट को मतलब हैबिट की एग्जांपल देनी हो तो प्रेजेंट टेंस का यूज करते हैं। अगर हम यूनिवर्सल ट्रूथ ट्रूथ की बात करेंगे तो उस वक्त भी हम प्रेजेंट टेंस यूज करते हैं। अब अगर बात करेंगे किसी भी फैक्ट का, चाहे वो साइंटिफिक फैक्ट हो, जनरल ट्रूथ हो या साइंटिफिकली साइंटिफिक फैक्ट हो या कोई भी फैक्ट हो, तो उन चीजों को अगर हमें लिखना हो तो उस वक्त हम किस टेंस का यूज करते हैं, प्रेजेंट टेंस का। प्रेजेंट टेंस का जो हमारे पास आ, मतलब स्ट्रक्चर होता है वो होता है subject plus first form of verb, मतलब subject plus first form of verb हमें यूज करना पड़ता है प्रेजेंट टेंस को लिखने के लिए। अब अगर यहाँ पर बात करेंगे तो इन तीन चीजों के लिए, चाहे वो हैबिट की बात हो, यूनिवर्सल ट्रुथ की बात हो, फैक्ट की बात हो, जनरल ट्रुथ की बात हो या साइंटिफिक फैक्ट की बात हो, उस वक्त हमें प्रेजेंट टेंस का यूज करना पड़ेगा। अब अगर कीवर्ड्स को देखेंगे, कीवर्ड जनरली हम प्रेजेंट टेंस के लिए कौन कौन से कीवर्ड्स का यूज करते हैं, वो रहेगा आपके लिए ऑफन, इसके अलावा आपके लिए रहने वाला है यूजुअली, इसके अलावा जो आपके लिए रहने वाला है कीवर्ड वो है एवरीडे, और इसके अलावा जो मतलब कीवर्ड रहने वाला है वो है ऑलवेज। इसके अलावा दो तीन और भी हैं, आप इस तरीके से एड ऑन कर सकते हो। यहाँ पर जो फ्रीक्वेंटली यूज होते हैं, एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, वो यही चार होते हैं। अब अगर एग्जाम्पल से मैं आपको ये चीज़ें क्लियर कर दूंगा जिससे आपका पूरी तरीके से जो फायदा होने वाला है। एग्जाम्पल मैं यहाँ पर ले रहा हूँ, I usually run early in the morning. अब अगर यहाँ पर बात करेंगे, ये यूजुअली है, ये हमारा हैबिट को डिफाइन कर देता है, और रन उस वक्त जो है वो फर्स्ट फॉर्म में हमने यूज किया है, तो ये हमारा प्रेजेंट टेंस कहलाता है, या जिसको हम सिंपल प्रेजेंट कहते हैं। तो हैबिट जब भी आता है तो तब हम प्रेजेंट टेंस का यूज करते हैं। आपको इस तरीके से ऑब्जेक्टिव दिया जाएगा कि आई यूजुअली, फिर यहाँ पर डैश होगा, फिर रन लिखा होगा, फिर आपको कहा, कहा जाएगा कि इसमें प्रेजेंट टेंस का यूज कर लो। तो आपको उस वक्त इसकी टेंस की कोई भी फॉर्म चेंज नहीं करनी है। अगर रन दिया है तो रन ही लिख लो, वी फॉर्म we one लिख लो, क्योंकि यूजुअली के साथ हमेशा ये यूनिवर्सल फैक्ट है, ये प्रेजेंट टेंस यूज करना है। So for that reason I hope कि आपको ये चीजें बड़ी बारीकी के साथ समझ में आ रही होंगी। अब अगर नंबर टू, एग्जाम्पल नंबर टू की बात करेंगे तो हमारे पास है टू प्लस टू इज फोर। तो अब यहाँ पर देख लो, क्योंकि टू प्लस टू ये एक फैक्ट है, पूरी तरीके से फैक्ट है, आपको पता है कि ये फैक्ट है। उस वक्त हमें क्या यूज करना पड़ेगा, उस वक्त हमें प्रेजेंट टेंस यूज करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको इज जरूर लिख लेना है, क्योंकि इज क्या है, प्रेजेंट टेंस को डिफाइन कर देता है। मैंने पहले भी बोला था इज एम आर जो हेल्पिंग वर्ब्स है उसके लिए हम यूज कर सकते हैं प्रेजेंट टेंस के लिए। इफ यू डू रिमेम्बर, मैं यहाँ पर आपको दिखा दूंगा कि मैंने पहले ही बोला था कि प्रेजेंट टेंस के लिए जो हम यहाँ पर देख लीजिए, प्रेजेंट टेंस के लिए जो हेल्पिंग वर्ब्स यूज कर सकते हैं is am are be form हम यूज कर सकते हैं। तो ये चीजें आपको अगर पुराने लेक्चर्स में देखी होंगी तो आपको जरूर याद होंगी। अब अगर एग्जाम्पल नंबर थर्ड की बात करेंगे, द अर्थ इज राउंड, तो ये हमारा क्या बन जाता है, यूनिवर्सल ट्रुथ बन जाता है, क्योंकि ये कोई भी मानने के लिए तैयार है कि अर्थ राउंड है। तो इस चीज को यूनिवर्सल ट्रुथ है ये, तो उसके लिए हमारा जो टेंस लगेगा, टेंस की जो हम यूज करेंगे तो हम कौन सा टेंस यूज करेंगे, हम प्रेजेंट टेंस का यूज करेंगे। तो वहां पर आपको पहचानना आना चाहिए कि क्या वो फैक्ट है, क्या वो यूनिवर्सल ट्रुथ है, क्या वो हैबिट है। तो उन चीजों के लिए हमें कीवर्ड्स को पहले देखना पड़ेगा। जैसे कीवर्ड्स को हमने देखा, जब हमने कीवर्ड्स को देखा तो कीवर्ड्स को देखते ही हमें पता चला कि हमारे पास कौन सा टेंस हमें यूज कर लेना है। आई होप कि इस कीवर्ड अप्रोच से आपको प्रेजेंट टेंस समझ में आ गया होगा। अब मैं तीन टेंसेस को एक साथ ले लूंगा।
उससे पूरी तरीके से डिस्कस कर लेंगे उन तीन टेंसेस को, जिस तरीके से आपको वो तीन टेंसेस पूरी तरीके से समझ में आ जाएंगी। यहाँ पर मैं जो अप्रोच लेने वाला हूँ वो रहेगा आपका नंबर लाइन अप्रोच। जो तीन टेंसेस मैं ले रहा हूँ यहाँ पर, एक रहेगा उसमें सिंपल पास्ट या जिसको हम पास्ट टेंस कह सकते हैं, उसके अलावा रहेगा प्रेजेंट परफेक्ट, और तीसरा टेंस जो रहेगा वो रहेगा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस। अब प्रेजेंट पास्ट की अगर मतलब स्ट्रक्चर देखेंगे, उसके लिए जो क्या स्ट्रक्चर रहने वाला है वो रहेगा subject plus second form of the verb, जो मैंने पहले भी बोला टेबुलर फॉर्म में पूरी तरीके से एक्सप्लेन किया था। फिर मैंने प्रेजेंट परफेक्ट के लिए क्या बोला था, सब्जेक्ट के साथ हैज या have use कर लेना है plus third form of the verb use कर लेना है। उसके बाद मैंने क्या बताया था आप, आप लोगों को, present perfect continuous, present perfect continuous के लिए सब्जेक्ट यूज कर सकते हैं, हैज have use कर सकते हैं, प्लस बीन हमें लगाना पड़ेगा, प्लस वर्ब की I N G form हमें यूज करनी है। I hope कि ये तीनों स्ट्रक्चर्स आपने टेब्यूलर फॉर्म से याद कर चुके होंगे और आपको क्लियर आइडिया होगा इन तीनों फॉर्म्स के बारे में। नाउ यहाँ पर नंबर लाइन अप्रोच का हम यूज करेंगे इन तीन टेंसेस को समझने के लिए। सबसे पहले यहाँ पर अगर नंबर लाइन देखेंगे, नंबर लाइन हम बना लेंगे तो प्रेजेंट पे हम खड़े हैं इस वक्त, प्रेजेंट पे कोई भी बात कर रहे हैं तो अगर हम सिंपल पास्ट की बात करेंगे, कोई चीज ये मान लो कोई काम पास्ट में हो गया है, पास्ट में खत्म हो गया है, तो ये है पास्ट का काम, ठीक है। पास्ट का मैं कोई भी पास्ट में काम हो गया है तो इस तरीके से हम इस डायरेक्शन में हम पास्ट को डिस्कस कर लेंगे, इस डायरेक्शन में हम फ्यूचर को डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। ये हमारा फ्यूचर रहेगा, ये हमारा पास्ट रहेगा और ये प्रेजेंट हमारा बीच वाला हिस्सा प्रेजेंट रहेगा। नंबर लाइन मैंने बना ली है। अगर आपको नंबर लाइन का कंसेप्ट होगा आपको यहाँ से ग्रामर सीखना बहुत आसान होगा। बट यहाँ पर है ये पास्ट है, ठीक है, ये हमारा पास्ट रहने वाला है। यहाँ पर सबसे जरूरी चीज जो हमें डिस्कस करना है वो है सिंपल पास्ट सिंपल जो है हमारा, उसके कीवर्ड्स को याद करना, ठीक है। कीवर्ड्स को आप याद कर लो, उसके बाद आपको कोई भी दिक्कत आए नहीं आएगी। इसमें पास्ट सिंपल जब भी हम यूज करते हैं उसमें जो कीवर्ड्स रहने वाले हैं वो रहेगा yesterday, last year, last day, last month. Yesterday, last year, last day, last month, इस तरीके से आपके कीवर्ड्स रहने वाले हैं जो फ्रीक्वेंटली एग्जाम में यूज होते हैं। और इसके अलावा भी कुछ कीवर्ड्स है जो एग्जाम में आने के चांसेस भी है या और भी है, तो इसी पैटर्न से आप कुछ कीवर्ड्स ऐड कर दो जो आपके पास्ट सिंपल को डिफाइन कर देंगे। I hope कि अभी तक आपको ये कंफ्यूजिंग लग रहा होगा कि सर कहाँ से कहाँ से घुमा रहा है, बट जब हम एग्जाम्पल्स करेंगे वहां पर आपको पूरी तरीके से फायदा होने वाला है।
यहाँ पर अगर बात करेंगे आ, ये कौन सा टेंस था हमारा, अगर इफ यू डू रिमेम्बर ये हमारा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस था, ठीक है। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में अगर हम नंबर लाइन अप्रोच देखेंगे तो ये किस तरीके से है, ये हमारी नंबर लाइन है, ठीक है। अब प्रेजेंट परफेक्ट किस तरीके से कहेंगे, मतलब ये प्रेजेंट परफेक्ट अगर कोई काम मान लो पास्ट में शुरू हो गया है और वो काम प्रेजेंट तक चलता गया, ठीक है, प्रेजेंट तक, मैंने बोला तक, प्रेजेंट तक, प्रेजेंट तक वो था वो काम, अब वो पूरी तरीके से या खत्म हो चुका है या वो काम बंद हो चुका है, प्रेजेंट तक था, पास्ट में खत्म हो गया, पा, पास्ट में शुरू हो गया। आप यहाँ पर शुरू कर दो कोई भी काम हमने पास्ट में शुरू कर दिया और प्रेजेंट तक उस काम को, अभी प्रेजेंट है, अभी भी वो था बट प्रेजेंट टेंस तक जहां पर हमारा प्रेजेंट है वहां पर वो खत्म हो रहा है, ठीक है। मैं मान लो मैं यहाँ पर एक एग्जाम्पल आपको बता दूंगा जिससे आपको ये बात समझ में आ गई। मान लो एक आदमी था, एक इंसान था, एक ह्यूमन था, वो उसने आ, मतलब सुबह से पेड़ काटने शुरू कर दिए, ठीक है। पेड़ काटने काटते काटते अभी तक वो पेड़ काट रहा था, ठीक है, अभी तक वो काट रहा था, ठीक है। अभी तक जब मैं बात कर रहा हूं तब उसने पेड़ काटना खत्म कर दिया। तो उस वक्त जो हम टेंस यूज करने जा रहे हैं वो रहेगा हमारा प्रेजेंट परफेक्ट, प्रेजेंट परफेक्ट वाला टेंस। नंबर लाइन पे स्ट्रक्चर समझ में आ गया होगा तो आग, आगे चल लेते हैं। अब अगर यहाँ पर प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस की बात करेंगे, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में मान लो कोई काम पास्ट में हो, या अगर पास्ट की एग्जांपल देखेंगे, कोई काम पास्ट में शुरू हो गया है और पास्ट में शुरू होते होते वो प्रेजेंट तक पहुंच गया। वो आदमी जो पेड़ काट रहा था वो यहाँ तक, मतलब अभी जब मैं बात कर रहा हूँ वो अब पेड़ अभी भी पेड़ काटता है, ठीक है, और वो पता नहीं कब तक पेड़ काटेगा, शाम तक काटेगा, कल तक काटेगा या किस साल तक काटेगा पेड़। तो उस चीज को हम बोलते हैं प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस। क्यों? क्योंकि वो कंटिन्यूअसली वो काम करता गया कि जो काम उसको परफेक्ट मतलब प्रेजेंट तक लाता है और प्रेजेंट के बाद भी वो अभी तक वो काम कर रहा है। पास्ट में काम शुरू हो गया, प्रेजेंट तक कर रहा है और फ्यूचर में भी उस काम को कंटिन्यूअसली कर रहा है, तो उस चीज को हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस कहते हैं। क्या कहते हैं? Present perfect continuous, present perfect continuous. Number line पे स्ट्रक्चर आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे जाके मुझे क्वेश्चन समझाने बहुत आसान हो जाएंगे। यहाँ पर मैंने आपको पास्ट, सिंपल पास्ट के कीवर्ड्स बता दिए। आई होप कि ये कीवर्ड्स आपने मेमोराइज कर रहे होंगे। अब मैं यहाँ पर बहुत ही ज़रूरी चीज़ जो समझाने वाला हूँ वो है point of time and period of time. मैं आपको पॉइंट ऑफ टाइम और पीरियड ऑफ टाइम समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर मान लो एक नंबर लाइन है, ये एक टाइम लाइन है, टाइम लाइन पे हम प्रेजेंट पे खड़े हैं। अब यहाँ पर एक पास्ट है, ठीक है, पास्ट में कोई भी चीज़, ये एक मतलब पॉइंट है, कोई भी टाइम है, मान लो ये कोई टाइम दिया है, टाइम रेफरेंस दिया है, तो ये एक पॉइंट है, ठीक है। अब पॉइंट ऑफ टाइम या पीरियड ऑफ टाइम किसको कहते हैं?
एक पॉइंट को, एक पॉइंट को मैं असल में सिंस और फॉर का यूज आपको समझा दूंगा, क्योंकि इस पे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम पे, कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस होते हैं। विथ एक्सेप्शंस मैं आपको सारे रूल्स बताने जा रहा हूँ। सिंस एंड फॉर का यूज किस तरीके से करते हैं और प्रेजेंट सिंपल में किस तरीके से नंबर लाइन अप्रोच से हम देख सकते हैं कि कौन सा फॉर्म हमें यूज कर लेना है, और इसमें भी हम नंबर लाइन अप्रोच यूज कर लेंगे। अब अगर यहाँ पर सिंपल सिंस और फार का यूज देख लेंगे तो यहाँ पर हमारी जो नंबर लाइन है, नंबर लाइन पे ये हमने प्रेजेंट को डिनोट किया। अब किसी पास्ट में कोई भी पॉइंट है या अगर वो मतलब मतलब आ, कोई भी पॉइंट की बात करेंगे, कोई भी पॉइंट की बात करेंगे, अगर हम आ, मतलब पॉइंट की बात करेंगे, पॉइंट की बात करेंगे किसी भी मतलब आ, पॉइंट की अगर हम बात करेंगे तो पॉइंट ऑफ टाइम हमें देखना पड़ेगा। तो जब भी हम किसी particular point of time, point of time मतलब किसी भी लम्हे की तरह इशारा कर रहे हैं, तो तब हमें क्या यूज करना होता है, सिंस यूज करना होता है। ठीक है, I hope कि सिंस वर्ड हमें यूज करना पड़ेगा तब जब हम पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम की बात कर रहे हैं। जैसे मैं एग्जाम्पल्स यहाँ पर ले रहा हूँ, सिंस नाइन ओ क्लॉक, मतलब ये नाइन ओ क्लॉक से बात कर रहा है। ठीक है, point nine o'clock since twenty twenty one मतलब दो हजार इक्कीस से। यहाँ यहाँ पर सिंस मतलब यहाँ पर मैं बता दूंगा नाइनटीन ट्वेंटी वन, उन्नीस सौ इक्कीस से बात कर रहा है। सिंस मंडे, मंडे मतलब ये मंडे, मंडे एक पॉइंट ऑफ टाइम बन जाता है। ठीक है, ये पॉइंट ऑफ टाइम के लिए हम सिंस वर्ड यूज कर सकते हैं। अब अगर पीरियड ऑफ टाइम की बात करेंगे, कोई भी काम यहाँ पर पॉइंट है, ये आप एक लंबा लाइन पे एक पॉइंट है। अब इस पॉइंट से लेकर जहां तक हम काम मतलब ढूंढ रहे हैं, कोई भी पीरियड ढूंढ रहे हैं, यहाँ से प्रेजेंट तक, यहाँ से फ्यूचर तक, यहाँ से कहाँ तक, जहां तक भी आप पहुंच सको वहां तक आप बता दो, तो उस चीज को हम पीरियड ऑफ टाइम कहते हैं। पीरियड ऑफ टाइम के लिए हमेशा हमें फॉर का यूज करना पड़ता है, फॉर का यूज करना पड़ता है। इंपॉर्टेंट है ये याद रख लीजिए। फॉर फाइव डेज मतलब पांच दिन, पांच दिन तक, पांच दिन तक मतलब ये पांच दिन का क्या है, ये गैप है। जब ये गैप है तो ये हमारा पीरियड ऑफ टाइम बन जाता है। For ten minutes, ten minutes gap है तो ये हमारा पीरियड ऑफ टाइम बन जाता है। Three years, for three years, three years क्या है, गैप है, ये हमारा पीरियड बन जाता है। तो ये जो चीजें हैं फॉर, मतलब ये जो पीरियड ऑफ टाइम को डिनोट करते हैं उसके लिए हमें फॉर का यूज करना पड़ता है, और पॉइंट ऑफ टाइम के लिए हमें सिंस का यूज करना पड़ता है। ये दोनों चीजें I hope कि आप कभी लाइफ में नहीं भूलोगे, आपको पता चल जाएगा कि फॉर का यूज कहां पर करना है और सिंस का यूज कहाँ पर करना है। और इन दोनों चीजों को हम पर्टिकुलरली अगर सिंस और फॉर की बात हो रही है तो उस वक्त हम प्रेजेंट परफेक्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस की बात कर रहे होते हैं। ठीक है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस की अगर हम देखेंगे तो 90% केसेस में अगर फॉर और सिंस का वर्ड हमें सेंटेंस में मिलता है तो 90% केसेस में वो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस होता है। बट एक्सेप्शंस को छोड़कर अगर कुछ एक्सेप्शंस आ जाती है, मैं वो सारी एक्सेप्शंस आपको बताऊंगा, तब वो प्रेजेंट परफेक्ट भी हो सकता है फॉर और सिंस के अलावा। अब मैं कुछ एग्जाम्पल्स आपको बताऊंगा जिन एग्जाम्पल्स के माध्यम से आपको सारा कुछ समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर हम एग्जाम्पल ले रहे हैं। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा। आप वीडियो को रोक के ज़रूर इसको एक लाइक they देना ताकि मुझे भी पता चले कि मैं आ, मेरा पढ़ाना आपको अच्छा लग रहा है। और कमेंट में ज़रूर बता दो कि आपको हमारा पढ़ाना कितना अच्छा लग रहा है। और अगर आप चाहो कि jk exams को सपोर्ट करना तो आप हमारी चैनल की मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हो, तो वहां से आप हमें सपोर्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर शुरू कर सकते हैं। चैनल की चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखना, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियोस टाइम टाइम पे मिलते रहे, आपको वेट ना करना पड़े। यहाँ पर एग्जाम्पल मैं ले रहा हूँ, एग्जाम्पल आप पूरी तरीके से देखोगे। एग्जाम्पल यहाँ से शुरू कर देते हैं, ठीक है। I hope कि यहाँ से वीडियो पूरी तरीके से आ रहा है। तो यहाँ पर एग्जाम्पल नंबर वन मैं लिख लूंगा, फोर पर्सन, ठीक है, चार आदमी, डैश डैश एस्केप लिखा हुआ है ब्रैकेट में। अब इसी एस्केप को हमें यूज करना पड़ेगा इस डैश डैश में according to the form of the verb, according to tense हमें यूज करना पड़ेगा, ठीक है। अब अगर यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर एस्केप देखा हुआ है फ्रॉम क्वारंटीन, क्वारंटीन सेंटर से वो भाग गए हैं, मतलब वहां से चले गए हैं। किस तरीके से? अब यहाँ पर इसने दो सिचुएशंस दी है। एक सिचुएशन ने में इसने देखा है लास्ट नाइट और दूसरे सिचुएशन में इसने लिखा है सिंस मॉर्निंग। यहाँ तो सेंटेंस इस तरीके से होगा, फोर पर्सन एस्केप, मतलब ये है एस्केप, यहाँ पर डैश होगा, फिर आपका एस्केप आएगा from quarantine last night. Last night की जब बात हो रही है तो हमें कीवर्ड अप्रोच हमने मैंने पहले ही बताया था आपको कि हमें हमारे पास कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनको देखते ही हमें पता चलना चाहिए कि कौन सा टेंस की बात की हुई हो। जैसे मैंने यहाँ पर ये वाला टेंस बताया था, सिंपल पास्ट में कुछ की वर्ड्स बताए थे, जैसे yesterday, last year, last day, last month. यहाँ लास्ट वाला कोई भी चीज इसके साथ आ जाए तो वो कौन सा बन जाता है, वो हमारा सिंपल पास्ट वाला टेंस बन जाता है। तो यहाँ पर जब इसने लास्ट नाइट लिखा है तो ये हमारा सिंपल पास्ट बन गया। सिंपल पास्ट को देखते ही हमारे पास स्ट्रक्चर याद आना चाहिए। ये सर आपने तो बताया था कि इसके पास subject plus second form of verb होता है। तो जब आपके पास पता है कि subject plus second form of verb use होता है, सब्जेक्ट कौन सा है, फोर पर्सन, हु, आप क्वेश्चन पूछ लो हु, तो यहाँ पर आंसर मिलेगा फोर पर्सन। कौन भागे थे, तो चार आदमी भागे थे। ये क्या है, ये हमारा सब्जेक्ट बन गया और ये हमारा वर्ब है और इस वर्ब को हमें सेकंड फॉर्म में कन्वर्ट करना है, we to में कन्वर्ट करना है और उसको हमें यहाँ पर लाइक टाइप कर लेना है। तो अगर एस्केप का सेकंड फॉर्म देखेंगे, मैंने पहले भी बोला था वर्ब की एक दो दो सौ फॉर्म्स आप याद कर लेना, फर्स्ट सेकंड और थर्ड, आ, मतलब 200 वर्ड्स की कर लेना, आपको आसान हो जाएगा। एस्केप की अगर हम we second form of verb देखेंगे तो एस्केप आएगा।
एस्केप, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखेंगे four persons escaped from quarantine last night. अगर हम लास्ट नाइट की बात करेंगे सिंपल पास्ट हमारे पास टेंस बन जाएगा, तो वहाँ पर हमें एस्केप्ड का राइट ऑप्शन होना चाहिए। अब अगर बात करेंगे इसी का केस नंबर टू, ये सिंस मॉर्निंग वाला, तो सिंस मॉर्निंग वाला four persons dash dash escape from quarantine since morning. अब यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर क्या है, सिंस है। तो बेटा सिंस का मैंने क्या बताया था, सिंस सर आपने बताया था पॉइंट ऑफ टाइम होता है, तो मैंने आपको बताया था सिंस पॉइंट ऑफ टाइम होता है। तो सिंस जब पॉइंट ऑफ टाइम होता है तो आपको याद आना चाहिए, मैंने क्या बोला था, पॉइंट ऑफ टाइम जब होता है तो उस वक्त हमें particularly present perfect continuous tense का आ, मतलब होता है। बट यहाँ पर केस उल्टा है, यहाँ पर प्रेजेंट परफेक्ट टेंस होता है ये। अब हम किस तरीके से यहाँ पर ऐड कर सकते हैं तो वो आपको पत, पता होनी चाहिए। प्रेजेंट परफेक्ट क्यों बनता है वो भी मैं रीजन बता दूँगा, और ये क्यों नहीं बनता है ये भी रीजन बता दूँगा। आप फिलहाल जब ये प्रेजेंट परफेक्ट बन जाता है, देखो अब छोटा सा मैंने ये अभी अभी मैंने आपको ये चीज बताया था कि ये कहाँ पर, ये कहाँ पर फार सिंस पीरियड, ये मैंने अभी अभी आपको थोड़ा सा वीडियो में हिंट भी दे दिया है। अगर कोई भी एफिशिएंट बच्चा है तो वो कमेंट सेक्शन में नीचे बता सकता है कि यहाँ पर प्रेजेंट परफेक्ट ही क्यों यूज करेंगे, प्रेजेंट परफेक्ट क्यों नहीं करेंगे। एज पर द रूल तो ये होना चाहिए, बट मोस्ट ऑफ द बच्चे यहाँ पर गलती कर देते हैं। तो मैं आपसे ये होमवर्क पूछ लेता हूँ, अगर किसी ने सही ऑप्शन दिया तो वेल एंड गुड, अगर नहीं भी दिया तो नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसमें ये मैं क्लियरली आपको बता दूँगा। फिलहाल मैंने आपके लिए होमवर्क छोड़ दिया है क्योंकि मुझे पता है कि रेस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स बहुत ही एफिशिएंट होते हैं जो आंसर कर सकते हैं इस चीज को, क्योंकि मैंने इसका हिंट आपको दे दिया है, वो हिंट आपको पकड़ लेना है, क्योंकि बच्चे वही कामयाब होते हैं जो शातिर भी होते हैं। तो आप वो, वो मैं वो वाला पेज में पढ़ा रहा था उस वक्त मैंने हिंट दिया था। तो यहाँ पर अगर बात करेंगे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस यूज होता है। प्रेजेंट परफेक्ट के लिए हमारे पास स्ट्रक्चर को, कौन सा होता है, सर आपने तो बताया था इसके साथ सब्जेक्ट प्लस हैज है होता है प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज होती है। तो उस वक्त आप क्या करोगे, उस वक्त जब वर्ब की थर्ड फॉर्म आप यूज होती है तो आप यहाँ पर हैज लिखोगे या हैव लिखोगे, तो आपका अब यहाँ पर डिसाइड कर लेना है। और इसके बाद वर्ब की third form escape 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 यही आएगा, एस्केप्ड आएगा। एस्केप्ड जब आएगा तो अब आपको हैज और हैव में आ, मतलब देख लेना है क्या हैज लगा सकते हैं या हैव लगा सकते हैं। तो फोर पर्सन, फोर पर्सन हमारा प्लूरल सब्जेक्ट बनता है। जब मैं सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पढ़ा रहा था, अगर किसी ने वो वाले वीडियोस नहीं देखे हैं वो जाके वो वाले वीडियोस पहले देख सकता है सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट। तो सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में मैंने क्या बोला, अगर सर हमारे पास प्लूरल सब्जेक्ट होता है तो उसके साथ हमें प्लूरल वर्ब का यूज करना पड़ेगा। हैज हमारा सिंगुलर रहता है और हैव हमारा प्लूरल रहता है, तो यहाँ पर हम यूज कर सकते हैं पूरी तरीके से। फिर अगर हमारा प्लूरल सब्जेक्ट है तो प्लूरल वर्ब मतलब वर्ब को यूज कर लो। तो आपका राइट ऑप्शन जो रहने वाला है यहाँ पर आप लिखोगे have escaped, have escaped since morning. अब ये आपका सही आंसर बन जाएगा और इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। एक ही एग्जांपल को मैंने दो तरीके से दो केसेस में डिवाइड करके तीन एग्जांपल्स बना दिए इससे। I hope कि आपको पूरी तरीके से सारे केसेस समझ में आ गए होंगे। अब हम यहाँ पर एक छोटा सा पैराग्राफ ले लेंगे, इसमें आपको एरर स्पॉट कर लेना है। अगर आप ये एरर पकड़ चुके मतलब पकड़ गए तो मैं मान लूंगा आपको पूरा लेक्चर समझ में आ गया होगा। इसी तरीके से वहां पर पेपर में क्वेश्चन भी आते हैं, आपको एरर स्पॉटिंग के क्वेश्चन इसी तरीके से पूछे जाते हैं। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा सेंटेंस एक पढ़ लूंगा। My friend, my friend who is sitting on a chair lived here for more than a month but he never created any issue. I hope कि आपको ये सेंटेंस आपने पढ़ा पढ़ चुके होंगे। अब आपका एरर स्पॉटिंग है, तो यहाँ पर ये my friend क्या है, my friend हमारा सब्जेक्ट बन गया, ठीक है, my friend subject बन गया। Who is, अब ये आपका इज है तो ये कौन से मतलब we one है, मतलब सब्जेक्ट बी फॉर्म है, we one कह सकते हैं। अब ये मतलब से ये मतलब इज की बात कर रहा है ऑन ए चेयर, तो ये छोड़ दीजिए। अब यहाँ पर आप देख लीजिए ये लिव्ड इसने लिखा है ना, तो ये अगर आप देखोगे तो ये कौन सी मतलब अगर आप पूरी तरीके से इस पर ध्यान दोगे तो ये अगर देखोगे तो ये हमारा पास्ट टेंस मतलब पास्ट सिंपल पास्ट का टेंस है, ठीक है, सिंपल पास्ट का टेंस है, ठीक है, सिंपल पास्ट का टेंस है। तो ये सिंपल पास्ट का जब ये लिव्ड है, उसके बाद आप देख लीजिए, उसके बाद here for, for जब मैंने बोला था तो बेटा क्या होता है, ये होता है कौन सा पीरियड ऑफ ए टाइम, ठीक है, आपको जहन में आते आते ही पता चलना चाहिए ये पीरियड ऑफ ए टाइम होता है, पीरियड ऑफ टाइम होता है, ठीक है, पीरियड ऑफ टाइम। जब ये पीरियड ऑफ टाइम होता है उसके बाद मैंने क्या लिखा है, मोर देन ए मंथ, ठीक है। ये चीज आपको पता होनी चाहिए कि सर आपने तो पहले किसकी बात की, आपने तो पहले आ, मतलब यहाँ पर पास्ट टेंस की बात की, सिंपल पास्ट की बात की, फिर उसके बाद पीरियड ऑफ टाइम बात की। सर जब हम आपने यहाँ पर पढ़ाया था, आपने बोला था कि ये जो है पॉइंट ऑफ टाइम और पीरियड ऑफ टाइम हमेशा प्रेजेंट परफेक्ट, प्रेजेंट परफेक्ट और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस के साथ ही यूज होते हैं, ये कभी भी सिंपल पास्ट या पास्ट टेंस के साथ यूज नहीं होते हैं, ठीक है। ये सिंस और फार जो वर्ड है ये आप प्रेजेंट परफेक्ट या प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस के लिए यूज कर सकते हो। मैंने नहीं बताया था कि इनके लिए यूज होते हैं, इनके लिए कभी भी ये यूज नहीं होते हैं। अब यहाँ पर गलती देख लीजिए, यहाँ पर ये पीरियड ऑफ ए टाइम की बात कर रहा है। जब ये पीरियड ऑफ।
पीरियड ऑफ टाइम की बात कर रहा है तो क्या यहाँ पर ये पास्ट टेंस आना चाहिए या नहीं आना चाहिए? सर नहीं आना चाहिए। तो यहाँ पर जब पीरियड ऑफ टाइम की बात हो रही है तो मैंने पीरियड ऑफ टाइम के लिए आपको बताया था कि उसके लिए पर्टिकुलरली कौन सा टेंस मतलब लग सकता है। अब यहाँ पर दो टेंसेस हम यूज कर सकते हैं। अब दो टेंसेस किस तरीके से यूज कर सकते हैं, एक तो प्रेजेंट, प्रेजेंट परफेक्ट यूज कर सकते हैं और दूसरा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस यूज कर सकते हैं, क्योंकि मैंने यही दो टेंसेस बताए हैं कि पीरियड ऑफ टाइम के साथ यूज कर सकते हैं। तो अगर, अगर ये वाला टेंस ले लेंगे तो उसके साथ क्या आएगा, हैव लिव्ड, ठीक है, जो मैंने पहले भी बोला है उसके लिए हैव लिव्ड जो प्रेजेंट सिंपल का subject plus has have plus third form of verb, have lived, तो ये लिख सकते हैं हैव लिव्ड। अगर ये वाला टेंस हम यूज करेंगे, अगर ये वाला टेंस हम यूज करेंगे तो उसके लिए हमें क्या लिखना है, क्या है हैव बीन, नहीं नहीं यहाँ पर मैं गलत लिख रहा हूँ, हैव क्यों करूंगा यूज, क्योंकि हैज और हैव हमें यूज करना है, हैज या हैव यूज कर लेना है, ठीक है, हैज हैव लिव्ड, हैज या हैव लिव्ड, या यहाँ पर यूज कर सकते हैं हैज हैव बीन लिविंग, ठीक है, has have been living use कर सकते हैं, क्योंकि पास, अम, ये है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस, तो आईएनजी फॉर्म इसके साथ यूज करनी है। अब यहाँ पर, अ, मतलब वो सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट याद कर लीजिए, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, क्योंकि ये मतलब जहन में बना लेना होता है, एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। Who is living, my friend, my friend क्या है, my friend singular है, जब ये सिंगुलर सब्जेक्ट है तो इसके साथ वर्ब कौन सा होगा यूज, सिंगुलर, हैव नहीं होगा यूज, हैज होगा, हैज लिव्ड। जब आप हैज लिव्ड लिखोगे तो ये आपका क्या बन जाएगा, ये आपका प्रेजेंट परफेक्ट बन जाएगा। जब आप यहाँ पर हैव तो नहीं आएगा, हैज आएगा, हैज बीन लिविंग, तो ये आपका प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस आएगा। तो क्वेश्चन सॉल्व हुआ। किस तरीके से आप एरर सॉल्व कर सकते हो और एरर को रेक्टिफाई भी कर सकते हो, क्योंकि आपको के जहन में सारी चीजें होनी चाहिए, तब जाके ये चीजें आपको सॉल्व हो जाएंगी। तो यहाँ पर एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं जिससे ये सारा कुछ कंसेप्ट आपके जहन में उतर जाएगा। I have के, अ, कम, यहाँ पर इम्पोर्टेंट चीज ये है, कम की मैं फॉर्म्स बता दूंगा, कम, केम, कम, कमिंग, ये है फर्स्ट फॉर्म, ये है सेकेंड फॉर्म, ये है थर्ड फॉर्म और ये है आईएनजी फॉर्म, या जिसको हम फोर्थ फॉर्म भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे, I have come to know that his father has died last week. अब यहाँ पर पूरी तरीके से ध्यान दीजिए किस तरीके से हम इसमें मतलब, अ, जान सकते हैं। तो यहाँ पर आप पूरी तरीके से, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये कौन सा है, वी थ्री है। तो जब आपका ये थर्ड फॉर्म आ गया तो ये आपका मतलब पूरी तरीके से कौन सा टेंस आ गया, पास्ट टेंस आ गया। तो यहाँ पर जब पास्ट आ गया तो इसके बाद आप क्या यूज करोगे, आप यहाँ पर देख लो, to know that his father. Actually video thirty minute से ज़्यादा हो रहा है तो इस वाली एग्जाम्पल को हम नए लेक्चर में डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि वीडियो थर्टी मिनट से ज़्यादा फिर अपलोड करना मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल का काम हो जाता है। सो फॉर दैट रीज़न इस हमें लेक्चर को यहीं पर रोकना पड़ेगा, नहीं तो मैंने मतलब प्रिपेयर करके रखा था और भी, बट इन चीज़ों को हम यहीं पर रोक देते हैं। सो फॉर दैट रीज़न जल्दी से जल्दी रिवाइज कर लेते हैं। मैंने आज आपको क्या पढ़ाया, मैंने आज आपको जल्दी से जल्दी बता दूंगा। प्रेजेंट टेंस के कीवर्ड्स बताए थे, फिर इसका अप्रोच बताया था, फिर इन तीन टेंसेस को पूरी तरीके से समझाने की कोशिश की नंबर लाइन अप्रोच से, फिर यहाँ पर point of time, period of time समझाए, इसके कीवर्ड्स बताए। Point of time, period of time खाली प्रेजेंट से प्रेजेंट परफेक्ट और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस के लिए यूज होता है, इसके लिए नहीं होता है। और इसके लिए नो टाइम फ्रेम हमें याद रखना चाहिए, नो टाइम फ्रेम, इसके लिए नो, कोई भी टाइम फ्रेम हमें चाहे ना पॉइंट ऑफ टाइम ना पीरियड ऑफ टाइम यूज कर सकते हैं। फिर उसके बाद मैंने दो एग्जाम्पल्स बताए, उन दो एग्जाम्पल्स में तीसरी एग्जाम्पल जो है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में पूरी तरीके से डिस्कस कर लेंगे। ये दो एग्जाम्पल्स से आपका बहुत ज्यादा कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। Thanks for watching this video, I hope you may have enjoyed this video और स्टे ट्यून फॉर द अपडेट्स। आप सब्सक्राइब करके रखिए चैनल को और बेल का आइकन जरूर दबा देना ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहे। Thank you, thank you.